मनुष्य जाति यानी कि इंसान, आप और मैं, टेक्नोलॉजी के पीछे भागते भागते, प्रगति के पीछे भागते भागते इस कदर अंधे हो गए हैं कि हम लोग एक चीज तो भूल ही गए। हमें लगता है अब कि ये जो वर्ल्ड है, this is the only place for human beings, और इसके अलावा जो जीव जंतु है, पशु पक्षी हैं, उनके लिए तो अर्थ एग्जिस्ट ही नहीं करती, क्योंकि हम इस तरीके के आविष्कार कर रहे हैं, इस तरीके से अंधाधुंध तरीके से पेड़ों का सफाया कर रहे हैं, या कह सकते हैं प्रकृति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जिसकी वजह से बेसिक जो प्रकृति का नेचर होता है, यानी कि पूरा जो लाइफ सर्कल होता है, वो नष्ट हो रहा है। और शंकर सर ने 2.0 में वही दिखाया है। नमस्कार, मैं हूं राहुल और स्वागत है आपका आपके फेवरेट चैनल में। चलिए बात करते हैं 2.0 के बारे में। 2.0, 2 साल से जिस फिल्म का हमें इंतजार था, फाइनली अब रिलीज हुई है फिल्म। सबसे पहले तो शंकर सर, मुझे आपसे थोड़ी सी नाराजगी है, मतलब आपने 2 साल लगा दिए इस फिल्म को बनाते बनाते। वेल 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 शंकर सर, 2 साल लगाए, लेकिन एटलीस्ट हमें डिसअपॉइंट आपने नहीं किया है। जी हां दोस्तों, शंकर सर की अगर मैं बेहतरीन काम की बात करूं तो 2.0 उसमें ही शुमार होती है। एंड I am sure इसके VFX को लेकर, स्पेशल इफेक्ट्स को लेकर इस फिल्म को नेशनल अवार्ड तो मिलने ही वाला है। चलिए जी, बात करते हैं स्टोरी की। तो स्टोरी बिल्कुल नहीं बताऊंगा, वरना कमेंट सेक्शन में स्पॉइलर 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 वाला आप कमेंट करेंगे, तो बेटर है कि यहां पर मैं बताऊंगा जो ट्रेलर में आपने देखा था या जो टीजर में आपने देखा था ना, सेम वही है। समझ गए आप मैं क्या कहना चाह रहा हूं? एक व्यक्ति है, मर जाता है, वो लटक जाता है टावर से, पक्षी आता है और अलग ही तरीके का एक चील का आक्रमण होता है और मोबाइल फोन गायब हो रहे हैं। लेकिन स्टोरी यही है दोस्तों, और विद अ मैसेज है। इस फिल्म का जो मैसेज है वो दिल को छूता है। इस फिल्म का जो मॉरल है वो दोस्तों कोई भी नॉर्मल फिल्म्स की तरह नहीं है। अगर आप फिल्म देखेंगे, ठीक है, हम I appreciate that कि फिल्म का जो पूरा VFX है, फिल्म में एकदम हैवी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल किया गया है, 3D version है, 4D, IMAX, ये वो है। लेकिन कोई भी फिल्म जो बड़ी फिल्म होती है वो एक आत्मा के बिना अधूरी होती है, और इस फिल्म की आत्मा जो है वो इस फिल्म की कहानी है, लाइक रियली अमेजिंग। और इसकी स्टोरी लिखी है खुद शंकर सर ने। स्क्रीन प्ले की बात करूं तो स्क्रीन प्ले टाइट है, कुछ कुछ चीजों में लैकिंग है स्क्रीन प्ले की, ऑब्वियसली बात है यार, क्योंकि शंकर सर कितना ध्यान देंगे direction, screen play, story writing, तो ठीक है स्क्रीन प्ले में थोड़ी सी माइन्यूट माइन्यूट डिटेल्स जो है वो आप मिस करते हैं, लेकिन स्क्रीन प्ले भी तगड़ा है और उसे भी लिखा गया है शंकर सर के द्वारा। लेकिन ये सब छोड़िए, जो मेरा ध्यान खींच के ले जाता है वो है फिल्म का डायरेक्शन।
जिस तरीके से स्टोरी को आगे मूव करना चाहिए था, जिस तरीके से स्टोरी बिल्डअप होनी चाहिए थी, पूरी फिल्म में वही स्टोरी बिल्डअप होते हुए नजर आती है। चाहे आप फर्स्ट हाफ की बात लीजिए, चाहे आप सेकंड हाफ की बात लीजिए, फिल्म में स्टोरी को बिल्डअप किया गया है, फिल्म में स्टोरी को आगे बढ़ाया गया है, विद अ मैसेज बढ़ाया गया है और लास्ट में फिल्म आपको एक बात सोचने पर मजबूर कर देगी। ये जो टुनटुना बजता है ना आपकी जेब में, इसके बारे में आपका ख्याल आ जाएगा कि यार क्या हम सही कर रहे हैं, क्या ये कहीं ना कहीं खतरनाक तो नहीं है। वेल, इसका आंसर आप खुद मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे जब आप इस फिल्म को देख लेंगे। तो डायरेक्शन की यहां पर बात होगी। बात अब मैं करना चाहूंगा दोस्तों सिनेमेटोग्राफी की। नीरव शाह इस फिल्म के सिनेमेटोग्राफर हैं और हर एक एंगल को बहुत ही खूबसूरत तरीके से उन्होंने कैप्चर किया है। चाहे rajnikanth जी की एंट्री हो, सर की एज डॉक्टर वसीकरण एंट्री हो, चिट्टी की एंट्री हो, इनफैक्ट हमारे जो बर्डमैन बने हैं, बर्डमैन क्या वो जो फिफ्थ फोर्स है उनकी एंट्री हो, सभी मामलों में सिनेमेटोग्राफर का जॉब जो होता है perfect camera angle, perfect direct, मतलब डायरेक्टर के साथ कोऑर्डिनेट करना, किधर से क्या शूट करेंगे। एक सीन है छोटा सा, मैं आपको बस वो ऐसी स्पॉइलर नहीं है, बस एक सीन है जिसमें एमी जैक्सन खड़ी हैं और एमी जैक्सन के पीठ से यहां से है ना एक चीज जुड़ते हुए ऊपर आता है, ठीक है, एक सीन है, उसका जो कैमरा एंगल लगा मुझे वो जस्ट अमेजिंग लगा, अमेजिंग, लिटरली आपको हंसी भी आ जाएगी और आपको लगेगा यार ये कैमरा एंगल हमने सोचा नहीं था। उसके बाद सिनेमेटोग्राफी, डायरेक्शन, सब चीज कंप्लीट हो गई। अब बात करते हैं दोस्तों फिल्म के म्यूजिक की। फिल्म का music maestro A.R. Rahman sir, A.R. Rahman sir ने दिया है दोस्तों। फिल्म में कोई गाना ऐसा नहीं है जो आपको याद रहेगा। एक लास्ट में आएगा क्रेडिट सीन में, तू ही रे तू ही रे ना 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 बैटरी है सबकी, वो गाना आएगा जो कि विजुअली अपीलिंग है, ठीक है। हम देखते हैं कि रोबोट्स भी आपस में रोमांस कर रहे हैं क्योंकि वो ह्यूमनॉइड वर्जन्स हैं, राइट, तो इसलिए वो रोमांस कर रहे हैं, वो जस्टिफाइड लगता है। लेकिन फिल्म में ऐसा कोई गाना नहीं है जो कि आपको याद रहता है। हाँ, डीजे डिप्लो का जो एक रैप है वो आपको सुनाई देगा, वो अच्छा लगेगा आपको, और प्लस वो बर्डमैन का गाना है, यानी कि फिफ्थ फोर्स का गाना है जो कि Akshay kumar सर का है, ठीक है। उसके अलावा फिल्म का जो बैकग्राउंड स्कोर है, स्पेशली जब क्लाइमेक्स सीन आता है, यहां पर AR Rahman साहब की बात मैं कहना चाहूंगा दोस्तों कि AR Rahman ने बोला था कि जिस तरीके का आप सीन देखेंगे उसी तरीके का म्यूजिक आप एक्सपीरियंस भी करेंगे। अगर आप सीन में किसी को पंच मारते हुए देखेंगे तो आपको म्यूजिक में भी वैसा ही पंच लगेगा। सो मुझे म्यूजिक के मामले में कहना है, AR Rahman sir के बारे में बात करना is like सूरज को दिया दिखाना। बट जो लोगों को लाउड म्यूजिक नहीं पता, जिन लोगों को जो फिल्म्स हैं जिसमें स्लो ट्रैक चलते रहते हैं, अंडर प्ले चलता रहता है, उनको अगर इस तरीके का म्यूजिक पसंद है तो AR Rahman sir का काम उन्हें पसंद नहीं आएगा, उन्हें बहुत ज्यादा लाउड लगेगा। और क्यों लगेगा ये आप समझ ही जाएंगे। ओके, म्यूजिक की बात हो गई। अब बात करते हैं दोस्तों प्रोस्थेटिक की।
Akshay Kumar ji का जो मेकअप किया है यार, वो जो जिस तरीके से वो पूरी प्रोसेस आपने देखी होगी, धर्मा प्रोडक्शन के चैनल में आ गई थी और प्लस लाइका के भी चैनल में आ गई थी, यूट्यूब चैनल की, वो जस्ट अमेजिंग है। Akshay Kumar मतलब जिस अलग लेवल पे ट्रांसफॉर्म होकर आए हैं, वो फिफ्थ फोर्स बन के बहुत ही ज्यादा शानदार है। मतलब आपको देखने में आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। फिल्म के अंदर सिर्फ साइंस फिक्शन ही नहीं है, फिल्म के अंदर लॉजिक भी है, फिल्म के अंदर स्टोरी है, फिल्म के अंदर मैसेज है और फिल्म के अंदर हॉरर भी है, जो कि देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। तो यहाँ पर ये सारी चीजें हुई, कॉस्ट्यूम भी अच्छा है, लोकेशन भी अच्छी है, जो पूरा जस्टिफाइड है। दिल्ली में शूटिंग हुई है, लास्ट का जो क्लाइमैक्स सीन है वो दिल्ली जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली का है। अब मेन बात होती है एक्टर्स का काम, और एक्टर्स के काम में यहां पर मैं थोड़ा सा नीचे से शुरुआत करना चाहता हूं जिनको कम थोड़ा स्क्रीन स्पेस मिला है। सुधांशु पांडे, ठीक है, सुधांशु पांडे काफी दिनों से ओझल से थे, लेकिन इस फिल्म के अंदर वो अपनी उपस्थिति दर्ज कराते कराते रह जाते हैं। जी हाँ, क्योंकि उनका मे बी मुझे लग रहा है एडिटिंग का लगा होगा, एंथोनी जी की एडिटिंग है तो उसमें एडिट हो गया होगा उनका पोर्शन, लेकिन एक उन्होंने स्टोरी को आगे लेकर गए हैं, तो एक स्टेप उन्होंने स्टोरी को आगे लाए हैं, तो ठीक है, सुधांशु पांडे ने ओके ओके काम किया है। Adil Hussain is such a brilliant actor, लेकिन इस फिल्म के अंदर उनका इस्तेमाल नहीं हुआ है प्रॉपर तरीके से, क्योंकि ऑफ कोर्स फिल्म के जो मेन प्रोटैगनिस्ट या कह सकते हैं एंटेगनिस्ट थे वो Akshay Kumar साहब और rajnikanth जी थे। तो अब फिल्म के थोड़ा सा और ऊपर आते हैं, हम बात करते हैं एमी जैक्सन की। एमी जैक्सन जितनी खूबसूरत है इस फिल्म के अंदर रोबोटिक वर्जन में, ह्यूमनॉइड वर्जन में, ह्यूमनॉइड रोबोट में, वो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रही है। और ऐसी रोबोट अगर मुझे मिल जाए ना, बाय गॉड मेरी तो लाइफ बन जाए, मैं तो शादी ही ना करूं। मतलब इतनी ज्यादा खूबसूरत है वो, इतनी ज्यादा अच्छी लग रही है। और सो ह्यूमनॉइड जो वर्जन है रोबोट का, तो वो लग रही है, वो बनी है एमी जैक्सन। और एमी जैक्सन की खूबसूरती लाजवाब है। एमी जैक्सन जब स्क्रीन पर आती हैं आप उन्हीं को देखते रह जाते हैं कि यार ये मतलब रोबोट है या लड़की है पता नहीं चल रहा, लेकिन फिर वो कुछ ऐसे रोबोटिक करती है तो लगता है कि हाँ यार ये तो भैया रोबोट है, रोबोट है, इससे बच के रहो, ठीक है। अब बात करते हैं फिल्म के एंटागनिस्ट की, लेकिन ये एंटागनिस्ट नहीं है हाँ दोस्तों, ये कोई कॉज के लिए लड़ रहे हैं, ये डार्क सुपर हीरो है just like Deadpool. Akshay Kumar के बारे में बात करते हैं दोस्तों। Akshay Kumar इस फिल्म की सबसे अहम कड़ी बनते हुए नजर आते हैं। टीजर ट्रेलर में हमें लगा था कि Akshay Kumar को उतना स्क्रीन स्पेस मिलेगा या नहीं मिलेगा, Akshay Kumar रजनी सर को टक्कर दे पाएंगे या नहीं, मतलब स्क्रीन स्पेस के मामले में। लेकिन Akshay Kumar ने अपना 101% दिया है गाइस। रियली Akshay Kumar आप छा गए, लिटरली छा गए।
इस साल के अंदर 2018 में आपकी 3 फिल्में आई हैं, चाहे वो पैडमैन हो, चाहे वो गोल्ड हो या फिर हो 2.0, और तीनों में ही आपने धमाल मचा दिया है। वर्सेटैलिटी की तो हदें पार कर दी है। जहां पैडमैन में हमने उनको एक स्वीट इनोवेटिव सा बंदा देखा था, वहीं गोल्ड में हमने उनको थोड़ा सा नोटोरियस और अपने वचन का पक्का टाइप का देखा था, इरादों का पक्का देखा था। और इस फिल्म के अंदर यानी कि 2.0 में उनकी जो स्टोरी हमें दिखाई जाती है, जो कि बैक स्टोरी होती है कि पक्षी राजन किस तरीके से बर्डमैन बन जाता है, पक्षी बन जाता है, तो उसके बारे में मैं बताना चाहूंगा आपको। ज्यादा स्टोरी नहीं बताऊंगा, बट वो इमोशनल स्टोरी है, उससे आप कनेक्ट होते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो कनेक्शन है ना पीछे छुटता जाता है। तो ये जो स्टोरी है थोड़ा सा इसमें सुधार हो सकता था और अक्षय जी को और टाइट दे सकते थे शंकर सर। लेकिन इसके अलावा जब वो पक्षी मैन में मतलब फिफ्थ फोर्स में ट्रांसफॉर्म होते हैं, वो देखने वाली चीजें हैं फिल्म के अंदर, वही चीजें सबसे बेस्ट है। एंड प्लीज ये एक एडवाइस है आप लोगों से, कोशिश कीजिएगा आप 3D में देखें, क्योंकि 3D में ही इस फिल्म का असली मजा है। आपको पूरी चीजें समझ में आएंगी, आपको लगेगा कि जो हमने ट्रेलर में मिसिंग किया था, जो हमने टीजर में मिसिंग किया था, वो इस फिल्म के अंदर 3D में देखने में है। ओके, Akshay Kumar जी आ गए, Akshay Kumar जी की एंट्री हो गई। Akshay Kumar एक बूढ़े व्यक्ति बने हैं और उन्होंने प्रॉपर मैनरिज्म्स को पकड़ा है। उन्होंने सारी चीजों को, चाहे जिस तरीके से बूढ़ों की आवाजें होती हैं, हस्की आवाज होती है, उनकी चाल, उनके चलन, उनके हाव भाव, कपड़े पहनने का सेंस, सारे ही मामलों में Akshay Kumar A1 है और मेरे दिल को तो जीत के ले जाते हैं। Last but not the least 2.0, यानी कि the superstar, the amazing brilliant actor Rajnikanth साहब। Rajnikanth जी के बारे में कुछ कहना तो बाप रे बाप, मतलब उनकी स्क्रीन की प्रेजेंस ही इतनी ज्यादा अच्छी है, चाहे वो वसीकरण ले लीजिए, चाहे वो चिट्टी ले लीजिए, या फिर 3.0 ले लीजिए। 3.0 क्या है ये रहस्य आप लोगों के लिए, आपको समझ में आ जाएगा। और प्लस अब मैं Rajnikanth जी की बात कर रहा था, Rajnikanth जी का यार एक एक एंगल परफेक्ट होता है। Rajnikanth जी जब एक सीन है जिसमें एक तरफ rajnikanth है, एक तरफ Akshay Kumar है, ये कन्फ्रंटेशन सीन है, वो सीन देखना मजेदार रहा है दोस्तों। वो सीन में Rajnikanth जी की आप एक्टिंग देखिए, तो उसमें रजनी सर की एक्टिंग देखना आप माइंड ब्लोइंग यार, माइंड ब्लोइंग। रजनी सर थलाइवा आपको ऐसे ही नहीं बोला जाता, क्योंकि इस फिल्म के अंदर और भी ज्यादा मतलब इतना मसाला भर देते हैं ना, मजा आ जाता है। I just wonder कि कैसे आमिर खान ने और आर्नोल्ड ने इस फिल्म को करने से मना कर दिया। मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा यार, क्योंकि ये जो Akshay Kumar जी का रोल था ये पहले इन दोनों को ऑफर किया गया था। ये उनकी किस्मत है, लेकिन क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये जो रोल है ये सुपर डुपर हिट रोल है और Akshay Kumar छा जाते हैं। हाँ, बैक टू Rajnikanth जी। Rajnikanth ने रोमांस भी किया है, गाना भी गाया है वो लास्ट में, और एक्टिंग बहुत अच्छी की है। उन्होंने एक्शन सीन्स बहुत अच्छे किए हैं, एक्शन सीन्स को बहुत अच्छी तरीके से फिल्माया गया है। तो ओवर एंड ऑल फिल्म को देखना is a visual treat guys. जाइए और जाकर इस अमेजिंग फिल्म का, ये फिल्म जो कि इंडिया को एक प्राउड मोमेंट देती है, ये फिल्म जो कि हम इंडियंस को एकदम छाती चौड़ के हम बोल सकते हैं कि यस, हमारे पास भी अच्छे वर्जन्स हैं, हमारे पास भी विजुअल इफेक्ट्स बहुत ही शानदार हैं और हम लोग एवेंजर्स को टक्कर दे सकते हैं। जी हां, क्योंकि ये फिल्म यानी कि 2.0 एवेंजर्स को टक्कर दे सकती है। क्या थैनोस, क्या एक्वामैन, कोई भी ले लीजिए, या डीसी या फिर मार्वल्स, कोई भी ले लीजिए। यस, शंकर सर के पास इतनी कैपेबिलिटी है, उनके पास इतनी सोच है, उनके पास इतनी टेक्नोलॉजी है, रिसोर्सेज हैं कि हम लोग आसानी से टक्कर दे सकते हैं। अब बात करते हैं स्टार्स की। तो देखिए, स्टार्स का मैं सोच रहा था अपने रिव्यू के वक्त कि मैं कितने स्टार्स बोलूं, राइट, क्योंकि मैं इस काबिल नहीं लगता मुझे कि मैं इतनी अच्छी फिल्म को स्टार्स में तोलूं। तो मैं बस इतना कहना चाहता हूं, आप फिल्म देखिए, आपके पैसे अपने आप वसूल हो जाएंगे और स्पेशली क्लाइमैक्स पोर्शन में तो आप खुश हो जाएंगे, लिटरली खुश हो जाएंगे। हाँ, थोड़ा सा एंडिंग इसका एब्रप्ट सा है, वो आपको समझ में नहीं आएगा और आपको क्वेश्चन लगेगा। और प्लस इसकी एक और चीज मैं बताना चाहता हूं, साइंस स्टूडेंट हैं तो आपको इजीली चीजें समझ में आ जाएंगी, लेकिन कहीं ना कहीं साइंस, क्योंकि मैं अभी एक महानुभाव से मिला था, उनसे मैंने बात की थी रिव्यू के टाइम पे, तो उन्होंने मुझसे बोला था कि आम जनता को कहीं ना कहीं ये ऊपर से जाएगी क्योंकि इसमें साइंस का इस्तेमाल कुछ ज्यादा ही हुआ है। तो मैं यही कहूंगा कि आप थोड़ा सा जानिएगा उन चीजों को समझिएगा, उसके बाद जाके अपना रिव्यू मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। क्यों बताइएगा? क्योंकि ये जो चैनल है आप लोगों का फेवरेट चैनल है, जिसका नाम है, नाम नहीं बताऊंगा, नाम क्यों बताऊं आपको तो बताइए नाम क्या है, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए और सारी चीजें बोल दीजिए, अपना रिव्यू मुझे बताइए, ठीक है। तब तक के लिए ख्याल रखना अपना, बाय बाय। 2.0 एक एक्शन करना चाहता हूं जो कि रजनी सर का एक्शन है इस फिल्म में।